नमस्कार, जय हिंद। पूर्व सैनिकों के लिए 20 वैकेंसीज को हम डिस्कस करेंगे। 20 में से 13 जो वैकेंसीज हैं वो डायरेक्ट नेचर की हैं, इसमें किसी भी प्रकार का कोई एग्जाम नहीं देना है। और बाकी 7 वैकेंसीज को हम डिस्कस करेंगे जो कि गवर्नमेंट वैकेंसीज हैं। मार्च 2024 का ये पार्ट 2 वीडियो है। पिछले वीडियोस को आप बाकी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपका उसका लिंक दे दिया जाएगा, वहाँ से आप बाकी पिछले वीडियोस को आप चेक कर सकते हैं या हमारे यूट्यूब चैनल पर जाके आप पिछले वीडियोस को भी चेक कर सकते हैं। तो स्टार्ट करते हैं, डायरेक्ट जॉब से स्टार्ट करेंगे। अभी स्टार्ट करेंगे हम लोग जो ECHS के जो लेटेस्ट अभी वैकेंसीज आए हुए हैं, ये सब डायरेक्ट नेचर की हैं। और ये कहाँ कहाँ से है? ECHS झांसी, यहाँ पे काफ़ी सारे जो वैकेंसीज हैं उसको मैं डिटेल में हम नहीं बताएंगे उसको, आप लोग जो इसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगा वहाँ से आप लोग चेक कर लें। इसका जो लास्ट डेट अभी अभी बाकी है 16 मार्च जैसे इसका है, अभी 16 मार्च 2024 है, तो उससे पहले ये ऑफलाइन मोड में सब ये एप्लीकेशन है। काफ़ी सारे इसमें वैकेंसीज हैं इंक्लूडिंग ऑफिसर, जेसीओ और ओआर के लिए। तो ये हो गया ECHS झांसी। उसके बाद जो नेक्स्ट है ECHS का ही बात करें अभी हम लोग, तो वो है ECHS नागपुर के लिए। यहाँ भी जो वैकेंसीज हैं, बहुत सारे वैकेंसीज हैं, वो आप चेक कर सकते हैं। उसके बाद नेक्स्ट है ECHS गंगानगर एंड हनुमानगढ़, हनुमानगढ़। तो ये दो लोकेशंस के लिए हैं। बाकी जो डिटेल्स हैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप लोग चेक कर लेंगे। उसके बाद नेक्स्ट है ECHS cell Tawang location के लिए है। उसके बाद है जो नेक्स्ट है वो आया है ECHS cell पटियाला से। इसमें भी काफ़ी सारे वैकेंसीज हैं, तो आप अभी आपको क्लैरिटी के साथ दिख नहीं रहा होगा, वो आप डिटेल्स डिस्क्रिप्शन बॉक्स से चेक कर लें। अगर आपको नहीं मिल पा रहा है तो आप कमेंट कर दें, जिस ECHS का नाम लिख दें, जिस ECHS का आपको VACANCY का डिटेल्स चाहिए, हम आपको उसको पर्सनली भी भेज देंगे। उसके बाद नेक्स्ट है air Indian air force placement cell की तरफ से जो इंपॉर्टेंट अभी जो लेटेस्ट अपडेट्स हैं वो है डीएससी भर्ती से लेके। तो इसमें डीएससी भर्ती में जीडी, सिपाही और सिपाही क्लर्क के लिए वैकेंसीज हैं। इसका जो लास्ट जो भर्ती डेट है वो है 20 मार्च 2024। इसमें एनसीओज पार्टिसिपेट कर सकते हैं और इसमें जीडी के लिए 46 इयर्स है, क्लर्क के लिए 48 इयर्स है last date. All India, pan India इसमें जॉब लोकेशन होगा। एयर VETERANS इसमें रजिस्टर होके अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद नेक्स्ट है assistant manager admin and HR, तीन VACANCY है, लास्ट डेट 25 मार्च 2024 है। आरबी स्ट्रक्चर्स प्राइवेट लिमिटेड एनसीओ इसमें अप्लाई कर सकते हैं। सैलरी जो है 50,000 पर मंथ का है, मैक्सिमम एज है 50 और जॉब लोकेशन बेंगलुरु का है। तो ये Indian air force placement cell से तीन जो अभी लेटेस्ट वैकेंसीज हैं वो हैं। इसके अलावा अभी एक जो government job, important government job जो आने वाला है वो है Ministry of India, ministry of government of India, ministry of railways की तरफ से, और यहाँ पे एसआई और, अ, RPF, एसआई और कांस्टेबल के लिए इंपॉर्टेंट अपडेट इन्होंने जारी किया है। इसमें ओपनिंग डेट ऑफ एप्लीकेशन, जो ऑनलाइन एप्लीकेशन इसमें फिल होंगे 15 अप्रैल 2024 से, और इसका लास्ट डेट होगा 14 मई। अभी इसमें टाइम बाकी है, लेकिन इन्होंने एक शॉर्ट नोटिफिकेशन डाली किया है, जारी किया है, जिसमें कि इन्होंने कितना टोटल VACANCY इसमें आने वाला है वो है 4660, यानी 450 से ज़्यादा VACANCY पूर्व सैनिकों को यहाँ मिलने वाला है, जिसमें कि एसआई और कांस्टेबल के लिए है। तो अगर आप गवर्नमेंट जॉब की तैयारी कर रहे हैं तो इस नोटिफिकेशन को एक बार पढ़ लें, उसके बाद इसके लिए जो भी तैयारी करना है आप ऑनलाइन अपने प्रैक्टिस सेट मार सकते हैं या प्रीवियस ईयर्स के क्वेश्चंस को आप लोग फॉलो कर सकते हैं। अभी हम लोग डिस्कस कर लेते हैं कुछ डा-, अभी डायरेक्ट वैकेंसीज को, उसके बाद हम गवर्नमेंट वैकेंसीज जो भी हैं वो हम नीचे चेक करेंगे। तो डायरेक्ट VACANCY में 4 PSO चाहिए, एक सर्विसमैन हो या सीएपीएफ के जवान हो। जॉब लोकेशन लखनऊ का है, 5 फीट 10 इंच हाइट चाहिए। इसमें जो सैलरी ऑफर कर रहे हैं वो है 40,000, 2 छुट्टी भी है, स्टे और फूड फ्री है, रहना खाना फ्री है। कॉन्टैक्ट नंबर सामने दिख रहा है। तो लखनऊ के लिए जो भी पूर्व सैनिक हैं और जिनके पास हथियार है वो इसके लिए अप्लाई इसमें कॉल करके ज्वाइन कर सकते हैं। उसके बाद नेक्स्ट है 1 PSO चाहिए, पटना लोकेशन के लिए सैलरी बढ़िया ऑफर कर रहे हैं, 38,000 है, 10 घंटे 26 दिनों की इसमें रहेगी, रहना खाना फ्री है। कॉन्टैक्ट नंबर आपको स्क्रीन के ऊपर दिख रहा होगा। तो ये पटना के अलावा बाकी बिहार के बाकी जो पार्ट या ऑल इंडिया से भी पूर्व सैनिक यहाँ पे, अ, रह सकते हैं, क्योंकि यहाँ रहने और खाने के लिए फ्री दे रहे हैं। उसके बाद नेक्स्ट है GUNMAN की रिक्वायरमेंट है, 2 लोकेशंस हैं, तेलंगाना और आंध्र प्रदेश, दोनों राज्यों के लिए यहाँ पे VACANCY है। तो तेलंगाना के लिए क्या है, हैदराबाद, सिद्दीपेट और निजामाबाद, ये निजामाबाद का VACANCY है। और, अ, आंध्रा के लिए तिरुपति और गुंटूर लोकेशन के लिए है। यहाँ जो सैलरी ऑफर कर रहे हैं वो है 33,000 इन हैंड, 26 दिन 8 घंटे की ड्यूटी रहेगी। इसके अलावा पीएफ और ईएसआई अलग से रहेगा। एकोमोडेशन ये भी प्रोवाइड कर सकते हैं जॉब लोकेशन के आधार पे। यहाँ ज्वाइन करने के लिए कॉन्टैक्ट नंबर आपको स्क्रीन के ऊपर दिख रहा है, यहाँ से बात करके ज़्यादा जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। इसके अलावा ये जो जानकारी है इसको हमने अपने व्हाट्सएप चैनल पे भी शेयर कर दिया है, वहां से भी आप इसको रेफर कर सकते हैं। उसके बाद नेक्स्ट VACANCY है 2 वन मैन, जॉब लोकेशन जालंधर का है, सैलरी 20,000, ड्यूटी 12 घंटे की है, हॉलीडेज 4, रहना खाना ये फ्री ऑफर कर रहे हैं। सैलरी के हिसाब से, GUNMAN के हिसाब से ये जो सैलरी बहुत ज़्यादा कम है। अगर इसमें फिर भी इस, इस कम सैलरी को भी मैनेज कर सकते हैं तो यहाँ पे कॉन्टैक्ट नंबर दिया हुआ है, इस पे ज़्यादा जानकारी प्राप्त किया जा सकता है। नेक्स्ट है दिल्ली लोकेशन के लिए वसंत विहार का है, 4 PSO चाहिए, ऑल इंडिया लाइसेंस चाहिए, पैंतीस हज़ार ये ऑफर कर रहे हैं, रहना खाना फ्री है। कॉन्टैक्ट नंबर आपको स्क्रीन के ऊपर दिख रहा है, वहां से ज्यादा जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। अब आते हैं हम लोग स्विच करते हैं गवर्नमेंट जॉब्स के। तो पहला हमने RPF, एसआई और कांस्टेबल के लिए हमने डिस्कस कर लिया। अब हम डिस्कस करते हैं जो नेक्स्ट, उसके बाद अभी डीएससी रैली है BEG centre Roorkee. Date of report है 11 मार्च 2024। रैली होगा, ये भर्ती जो आयोजन होगा वो 12 मार्च 2024, लेकिन 11 मार्च को ही रिपोर्ट करने के लिए कह रहे हैं। यहाँ पे जो भर्ती है वो है सिपाही जीडी और क्लर्क के लिए। डेट ऑफ डिस्चार्ज से दो साल के अंदर होना चाहिए। मेडिकल कैटेगरी से वन होना चाहिए, कैरेक्टर एग्जाम्पलरी या वेरी गुड ये एक्सेप्ट करेंगे। उसके बाद है next vacancy National Institute of Fashion Technology NIFT Patna. इसमें टोटल 30 VACANCY है, असिस्टेंट, जूनियर असिस्टेंट और वेरियस पोस्ट। ये ऑफलाइन मोड में इसका एप्लीकेशन अप्लाई होगा। इसका जो लास्ट डेट है वो है 27 मार्च 2024। अब मोड ऑफ रिक्रूटमेंट प्रोसेस का बात करें तो सबसे पहले इसमें रिटन टेस्ट लिया जाएगा, उसके बाद स्किल या कॉम्पिटेंसी टेस्ट होगा। डिटेल्स आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। वहां पे ऑफलाइन मोड का जो एप्लीकेशन फॉर्म है वो भी आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। अगर आपको समझ में नहीं आ रहा तो आपको उसको पर्सनली कमेंट भी कर दीजिएगा, हम उसको आपको पर्सनली भी भेज देंगे। नेक्स्ट है यूनिवर्सिटी ऑफ इलाहाबाद। इसमें जो पोस्ट है वो है driver, data entry operator, lab assistant, nursing officer, field assistant, इतने पोस्ट हैं। टोटल नंबर ऑफ इसमें जो VACANCY है वो है 347। इसमें एक सर्विसमैन के लिए जो रिजर्व VACANCY है वो है 34। लास्ट डेट है 1 अप्रैल 2024। ये ऑनलाइन एप्लीकेशन होगा। और जो फर्स्ट वाला, इसके पिछले वाला जो बताए थे वो ऑफलाइन मोड में है, और यहाँ भी ऑल इंडिया से एक सर्विसमैन इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पे जो पोस्ट है वो बहुत ज्यादा कम है, 30 पोस्ट ही है NIFT PATNA के लिए। तो यहाँ भी हम आते हैं यूनिवर्सिटी ऑफ इलाहाबाद में, तो यहाँ ऑल इंडिया से पूर्व सैनिक अप्लाई कर सकते हैं, ऑनलाइन एप्लीकेशन है, बाकी डिटेल्स नीचे मिल जाएगा। उसके बाद है Steel Authority of India Limited SAIL. यहाँ पे जो VACANCY है ऑपरेटर कॉम टेक्नीशियन का ट्रेनिंग के लिए VACANCY है। Number of vacancy, total vacancy है 341। ExServiceman के लिए जो रिजर्व VACANCY है वो है 37। लास्ट डेट अप्लाई करने के लिए है 18 मार्च 2024। इसके लिए क्वालिफिकेशन क्या चाहिए? क्वालिफिकेशन चाहिए matric with 3 years of diploma. तो डिप्लोमा होल्डर्स जो भी हमारे पूर्व सैनिक हैं उनके लिए एक अच्छा मौका भी है और 37 VACANCY है। ऑल इंडिया से इसमें पूर्व सैनिक अप्लाई कर सकते हैं, ऑनलाइन एप्लीकेशन इसमें है। सैलरी भी इसमें बहुत बढ़िया इसमें ऑफर कर रहे हैं। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको पूरे सैलरी डिटेल्स बाकी सब कुछ मिल जाएगा। नेक्स्ट है एसएससी सिलेक्शन पोस्ट फेज 12। इसे हमने अपने पिछले वीडियो में कवर किया था, लेकिन अभी हम इसको विस्तार से एक बार और, क्योंकि इसके ऊपर कमेंट ज्यादा आ रहे थे तो इसके ऊपर हम इसके थोड़ा इसको और ज्यादा फोकस करते हैं। यहाँ पे जो VACANCY है वो है स्टाफ का driver, multitasking staff, foreman, data entry operator, office attendant और technical operator. Total vacancy 2049। ExServiceman के लिए जो रिजर्व VACANCY यहाँ पे है वो है केवल 40। ये वो पूरे ऑल इंडिया में 140 ही है।
अब यहाँ ऑनलाइन एप्लीकेशन है, एप्लीकेशन फी पूर्व सैनिकों के लिए कुछ भी नहीं है, नील है। लास्ट डेट इसका 18 मार्च 2024 है। एग्जाम डेट जो है वो होने वाला है वो है 6 मई से लेकर 8 मई 2024। अब इसमें पोस्ट वाइज रिजर्वेशन हम लोग देखते हैं क्या क्या है, कौन से पोस्ट के लिए पूर्व सैनिकों के लिए इसमें EXERVICEMAN के लिए रिजर्वेशन है। मल्टीटास्किंग स्टाफ के लिए एक, ड्राइवर कम मैकेनिक के लिए एक, लोअर डिवीजन क्लर्क के लिए एक। VACANCY बहुत ज्यादा कम है, लेकिन अगर आप इसमें अप्लाई करना चाहते हैं, करना चाहते हैं, तैयारी है तो इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। स्टोर कीपर के लिए दो, अकाउंट्स कम क्लर्क के लिए दो, असिस्टेंट कम ऑफिसर के लिए सात, डाटा एंट्री ऑपरेटर एक, ऑफिस अटेंडेंट के लिए सात, लैब असिस्टेंट के लिए एक, फील्ड अटेंडेंट के लिए पांच, फोरमैन के लिए एक, स्टाफ कार ड्राइवर के लिए चार। इसके लिए जो इतने जो पोस्ट हैं इसके लिए क्या योग्यता रहेगा वो आप नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में चेक कर लें, क्योंकि अगर हम एक एक चीज करके अगर डिटेल में बताएंगे तो वीडियो बहुत ज्यादा लंबा हो जाएगा, लेंदी हो जाएगा। उसके बाद मेडिकल अटेंडेंट एक, डेंटल टेक्नीशियन एक, असिस्टेंट स्टोर कीपर एक। आप जितने जितने भी हमारे क्वार्टर मास्टर कोर्स किए हुए हैं हमारे पूर्व सैनिक, उनके लिए ये सब जो पोस्ट है स्टोर कीपर या असिस्टेंट स्टोर कीपर, उनके लिए एक बहुत बढ़िया मौका है। उसके बाद है टेक्निकल ऑपरेटर एक, टूरिस्ट इंफॉर्मेशन ऑफिसर एक, लैब असिस्टेंट दो। नेक्स्ट है जो VACANCY है वो है teachers recruitment board Tamil Nadu. Post का नाम है secondary grade teacher. Number of vacancy, total number of vacancy इसमें है 1768। EXERVICEMAN के लिए यहाँ रिजर्व पोस्ट है 73। तो अच्छा पोस्ट यहाँ पे रिजर्वेशन है मिला हुआ है तमिलनाडु के पूर्व सैनिकों के लिए। और ये जो VACANCY है ओनली फॉर तमिलनाडु के पूर्व सैनिकों के लिए है, EXERVICEMAN के लिए है। ये ऑनलाइन एप्लीकेशन है, इसमें फिल हो रहा है। लास्ट डेट है 15 मार्च 2024। इसमें जो क्वालिफिकेशन है वो है ट्वेल्थ पास और डिप्लोमा इन एलिमेंट्री एजुकेशन होना चाहिए, या अगर जेबीटी कोर्स भी किए हुए हैं तो वो भी इसमें वैलिड है। इसमें मैक्सिमम एज होना चाहिए वो है 53 इयर्स, उसके ऊपर नहीं होना चाहिए। सैलरी इसमें ठीक ठाक मिल रहा है। पोस्ट वाइज रिजर्वेशन देख लेते हैं। तमिल लैंग्वेज टीचर के लिए 68, तेलुगु लैंग्वेज टीचर के लिए 4 और उर्दू लैंग्वेज टीचर के लिए 1। तो ये हमारे पास जो अभी का LATEST जो VACANCY था वो है। बाकी हम अपने टेलीग्राम चैनल पे भी LATEST अपडेट्स पोस्ट करते रहते हैं। तो अगर आपके पास टेलीग्राम चैनल नहीं है, आप उसको डाउनलोड नहीं कर पाए हैं, तो हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में व्हाट्सएप चैनल का लिंक भी दे दिया है। तो लगभग हमारे पुरुष सैनिकों के पास व्हाट्सएप होता है, व्हाट्सएप यूज करते हैं, तो व्हाट्सएप चैनल का लिंक दिया हुआ है, वहां आप ज्वाइन कर सकते हैं और रेगुलर अपडेट्स पा सकते हैं, जैसे न्यूज़ अपडेट है, welfare अपडेट है, रीसेटलमेंट कोर्सेज है, बाकी जो जितने भी अपडेट्स हैं सब आपको वहां पे मिल जाएंगे। मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।